स्वागत हाव सभी का एक वर फिर से मेरे यूटूब चनल में तो हरियाणा जी के देख लेते हैं कल के पेपर में लेवल थरी में हरियाणा जी के कैसी पूछी गई थी तो देखे यहाँ पर 81 किस्टन है निमलगीत हरियाणा के राज्यापालों में से किन का निदन पद पर रहते हुए हो गया था राइट अंसर ओफ्शन कास्ट हो जाएगा बी एन चक्रवर्ती नेक्स्ट है दिल्ली मुंबई ओध्योगिक कोरीडोर के अंतरगत हरियाणा में प्रस्तावित निवेश छेत्र ओध्योगिक छेत्र में से अधोलिखित में से कौन सा गलत है राइट अंसर यहाँ पर देखे सेकेंड हो जाएगा रेवाडी हिसार निवेश छेत्र नेक्स्ट है प्राण वायू देवता पेंशन स्कीम किस से रिलेटिड है हरियाणा राज्य में पुराने पेडो को संरक्षित करने है तो यह स्कीम लौंच की गई थी फर्स्ट राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट है निमली कितमे से किसने पंजाब एम हरियाणा उच नयाले के मुखे नएदीज के रूप में कारिया नहीं किया है तो राइट अंसर ओप्सन थर्ड हो जाएगा जस्टिस एमे एस जैन के दवारा नेक्स्ट है हरियाणा के खिलाड़ी उदवार टोक्यो पैरा लंपिक दो जारिकिस में कितने जो पदक है वो जीते गए थे तो राइट अंसर ओप्सन फोर हो जाएगा उननेक्स्ट है हरियाणा लोग सेवा आयोग अपने किये गए कारिया के बारे में वार्षिक परतिव इसमें पदम भूशन प्राप्त करता है ओप्सन फाड राइट हो जाएगा तरलो चन सिंग नेक्स्ट किले पूछा गया है हरी परभः मासिक पत्रीका का परकासन किया गया है यहाँ पर राइट अंसर थाड हो जाएगा हरियाणा स्वास्कित कार्दमी के दवारा नेक्स् कि तिनों सही हैं इंदोरी मारखंडा टांगरी नेक्स्ट है पुछा गया है किस गरंध उस गरंध को चीनित कीजिए जिसमें थानेसर कौलेख मिलता है तो राइट अंसर यहां पर थर्ड होगा हरस्चरित्र में भी मिलता है और हैंसां के वरतांत में भी मिलता है कादंपरी म बी करपूर मंजरी में नहीं मिलता यह राज सेकर की रचना है जो महिंदरपाल के दरवारी थे तो यह यहां पर इसमें नहीं मिलता राइट अंसर यहां पर थर्ड हो जाएगा तो यह थे हर्याना जी के किसन ठीक है उमीद करती है युडियो आपको पसंद आई होगी पसं